हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए, जिससे नया नया वीडियो मिलता रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज अनार के लाभ के बारे में जानते हैं, साथ ही उसके छिलके के ज़बरदस्त लाभ के बारे में जानेंगे। अनार खाने से यूँ तो बहुत सारे लाभ होते हैं जो हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है। साथ ही जो महिलाएँ प्रेग्नेंट होना चाहती, गर्भवती होना चाहती है, उसको प्रतिदिन एक एक अनार सुबह शाम खाना चाहिए। लेकिन अनार खाने के बाद हम उसके छिलकों को फेंक देते हैं। यह छिलका बहुत ही आयुर्वेदिक दृष्टि से बहुत ही लाभकारी होता है, जिसे जाने अनजाने फेंक देते हैं। तो चलिए जानते हैं, अनार के छिलके को आप अच्छी तरह से धूप में सुखा दीजिए। सुखाने के बाद उसको कूट कर छान कर रख लीजिए। अनार खाने की तो इन तो अनेक अनगिनत फायदे हैं, साथ ही उसका छिलका ही बहुत गुणकारी होता है। जिन महिलाओं का पीरियड अनियमित पीरियड की शिकायत रहती है और इस दौरान पेट में असहनीय दर्द होता है, उनके लिए सबसे एक कारगर उपाय है। आप अनार के सूखे छिलकों को पीस कर एक चम्मच पानी के साथ लें, इससे रक्त स्राव कम होगा, साथ ही पेट दर्द में राहत मिलेगी। आपको सुबह शाम एक एक चम्मच खाने खाने के बाद लेना है। पुरुषों का मूत्र के साथ अगर वीर्य स्राव होता है तो उसको अनार के छिलके सुबह और शाम मिश्री के साथ दो एक एक चम्मच दो टाइम लेना चाहिए, जिससे उसका स्राव बंद हो जाएगा। जिनको बवासीर की शिकायत है तो उसको चार भाग में, अनार को चार भाग में बराबर करके आठ भाग गुड़ में छान कर बारीक बारीक गोलियाँ बनाकर कुछ दिन सेवन करिए। कम से कम एक महीना तक के सेवन करिए, जिससे बवासीर पाइल्स की शिकायत दूर हो जाएगा, साथ ही मस्से सूख कर झड़ जाएंगे। अनार का छिलका से गले का टॉन्सिल दूर हो जाता है। अगर आप अनार को खाने खाने के 10 से 15 मिनट बाद उसके छिलके को लेते हैं तो टॉन्सिल दूर हो जाएगा। साथ ही हृदय रोग से अगर पीड़ित है तेज़ धड़कन बढ़ गए हैं, अनियमित रक्त संचार हो गए हैं तो सुबह और शाम एक एक चम्मच आपको अनार का छिलका लेना चाहिए। साथ ही मुँह में झुर्रियाँ हो गए हैं, मुहासे हो गए हैं तो उसके छिलके को आप पानी में पीस कर घोल कर लगा लीजिए और सुबह अच्छे तरीक़ा से धो दीजिए, जिससे चेहरे की चमक बढ़ेगा, साथ ही झुर्रियाँ और मुहासे दूर हो जाएगा। अनार के छिलकों से मुँह की बदबू दूर किया जाता है। रात को सोने से पहले अनार के छिलकों को पानी में डालकर उससे कुला करना चाहिए, जिससे मुँह की बदबू दूर हो जाता है, साथ ही दांत और मसूड़े मज़बूत हो जाएँगे। तो आज का वीडियो बस इतने ही है। मेरे वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि इसका लाभ सभी लोगों को मिल सके।